Class ninth first terminal exam 2023 Hindi का देख सकते हैं, original question paper आ गया है दोस्तों। इसमें सेट वाला है, सेट ए वाला, जिसका भी सेट टाइप का आता है question paper वह छाप लीजिए, original question paper है, ठीक ना, पूरा छाप लीजिए दोस्तों। यहाँ देख सकते हैं 2023 का है, ठीक ना। एक एक ऑब्जेक्टिव का आंसर हम फटाफट आप लोगों को बताते हैं। एग्जाम हॉल में जाने से पहले देख लीजिए दोस्तों, भी हो सकता है वीडियो भी डिलीट हो सकता है, ठीक ना, क्योंकि यह question paper हम बहुत दूर से लाए हैं, हो सकता है वीडियो डिलीट हो जाएगा, उससे पहले आप लोग देख लीजिए पूरा। पहला है कि तुम घन वन हम मोरा में, मोरा कौन है, तो इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, कवि स्वयं है, ठीक। उसके बाद दूसरा है रैदास के पदों में किसकी व्यंजना मिलती है, तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, भक्ति भावना की, ठीक। उसके बाद देखिए तीसरा है रैदास के आराध्या देव डॉट डॉट है, तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, श्री राम। चलिए अगला देख लीजिए, चार नंबर का है सूफी कवि मंझन ने प्रेम की अमूलता की उपमा किस किससे दी है, तो इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, नग, यानी कि अंगूठी का, ठीक। उसके बाद पाँच नंबर है सृष्टि किससे प्रकाशित और ज्योतित करती है, तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, प्रेम ज्योति से। उसके बाद छः नंबर है कौन व्यक्ति आ, मरने या मृत्यु के बाद भी नहीं मरता है, तो इसका करेक्ट आंसर इसमें डी हो जाएगा दोस्तों, प्रेम सोपाना का स्वयं संधान करने वाला, ठीक। उसके बाद सात नंबर है कविवर मंझन, कविवर मंझन की प्रसिद्धि नामांकित नामांकित किस रूप में है, तो इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, सूफी संत कवि के रूप में। Original question paper है, एग्जाम हॉल में जाने से पहले छाप लीजिए। आठ नंबर का है कि प्रेम की प्रेम की शरण में जाने वाले जीव को क्या प्राप्त होता है, तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा दोस्तों, अमरत्व का वरदान। उसके बाद नौ नंबर का है कि मंझन रचित एकमात्र काव्य पुस्तक का नाम डॉट डॉट है, तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, मधुमालती। नेक्स्ट प्रश्न है दस नंबर, गुरु गोविंद सिंह निम्नांकित किस मुगल सम्राट के समकालीन थे, तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, शाहजहां के। उसके बाद देख लीजिए ग्यारह नंबर प्रश्न करा है समाज में ऊपरी विभेदों को कैसे दूर किया जा सकता है, तो इसका करेक्ट आंसर ए सॉरी हाँ ए हो जाएगा, आपस में बैठक से, आपस में बैठक से, ठीक। उसके बाद बारह नंबर का है गुरु गोविंद सिंह का मूल डॉट डॉट था, मूल नाम डॉट डॉट था, तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, गोविंद राय। अगला प्रश्न देख लीजिए तेरह नंबर का है गुरु गोविंद सिंह डॉट डॉट के शिष्य थे, तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, तेज बहादुर, ठीक। चलिए चौदह नंबर का है बिहार में डॉट डॉट बोलने वालों की संख्या सबसे अधिक है, तो भोजपुरी, भोजपुरी बोलने वालों की संख्या सबसे अधिक है।
पंद्रह नंबर का बिहार में युवा लोक गीतकार डॉट डॉट अकेला एक चर्चित लोक गायक थे, तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा अजीत कुमार। ठीक, उसके बाद देखिए सोलह नंबर है, बिहार में प्रख्यात महिला लोक गायन कलाकार डॉट डॉट का नाम काफ़ी मशहूर है, तो वह है विद्यान विंध्यवासिनी देवी। ठीक, उसके बाद सत्रह नंबर का है, कभी वान भट्ट बिहार के डॉट डॉट जिले के निवासी थे, तो उसका हो जाएगा भोजपुर जिले के निवासी थे। चलिए अगला प्रश्न देख लीजिए, अठारह नंबर का है, बिहार के प्रसिद्ध लोक गायिका डॉट डॉट पंजाब पंडित रघु झा की शिष्य भी शिष्य थी, तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा विद्यांश विद्या विंध्यवासिनी देवी। ठीक, उन्नीस नंबर का वर्तमान पटना साहेब को साहिब को अठारहवीं से नौवीं शताब्दी में डॉट डॉट कहा जाता था, तो इसका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा पाटलिपुत्र। चलिए अगला प्रश्न क्वेश्चन देख लीजिए, बीस नंबर बीस नंबर का रहा है आपका कि मुंशी जी के बड़े भाई किस पद पर कार्य का, का, करते मरे, तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा दरोगा के पद पर। ठीक, इक्कीस नंबर का रहा अंत में भगजोगनी किसकी पत्नी बनकर जीती रही, तो इसका करेक्ट आंसर आपका बी हो जाएगा अपने सौतेले पुत्र की। उसके बाद बाईस नंबर का रहा क्षेत्रीय शब्द किस ध्वनियों के मेल से बना है, तो उसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा। ठीक, चलिए अगला प्रश्न रहा आपका तेईस नंबर, कहानी का प्लॉट शीर्षक पाठ गद्य की कौन सी विद्या है, तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा कहानी। अगला प्रश्न है चौबीस नंबर, मुंशी जी की पुत्री का नाम क्या था, तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा भगजोगनी। पच्चीस नंबर का रहा कहानी के प्लॉट पाठ के लेखक कौन है, तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा शिव पूजन सहाय। छब्बीस नंबर का है नालंदा कहाँ के इतिहास की गौरव गाथा को समेटे हुए हैं, तो इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा भारत के। सत्ताईस नंबर का रहा कि फहान भारत में किस देश से आया यात्री था, तो इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा चीन। चलिए अगला प्रश्न कर अट्ठाईस नंबर, युवान चांग से कहाँ कहाँ था यह देश जन्मभूमि है, तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा भगवान बुद्ध की। उनतीस नंबर का है नालंदा प्रधान रूप से किस धर्म और दर्शन के ज्ञान दान से जुड़ा है, तो इसका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा बौद्ध धर्म दर्शन। तीस नंबर का है नालंदा का खंडर डॉट डॉट प्रदेश के डॉट डॉट जिले में है, तो इसका करेक्ट आंसर आपका ये हो जाएगा बिहार आ, बिहार बिहार नालंदा। इकतीस नंबर प्रश्न करें कि ग्राम गीतों का मर्म पाठ पाठ गद्य की कौन सी विद्या है, तो इसका करेक्ट आंसर आपको ए हो जाएगा रेखा चित्र।
बत्तीस नंबर करा है कि गरम गीतों में किन के नाम पर बहुत आए हैं, तो इसका करेक्ट आंसर आपका सी हो जाएगा, राम परिवार के सदस्यों के। नेक्स्ट प्रश्न देख लीजिए। नेक्स्ट प्रश्न आपका तैंतीस नंबर रहा कि बच्चे किन की कहानियाँ सुनने को ज़्यादा उत्सुक रहते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, भूत प्रेत की। चौंतीस नंबर का रहा मेघदूत कविवर डॉट डॉट की अमर काव्य रचना है, तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, कालिदास। अगला प्रश्न पैंतीस नंबर का रहा तुम चंदन हम पानी में, तुम शब्द का प्रयोग किसके लिए हुआ है, तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, भगवान के लिए। छत्तीस नंबर का रहा कवि वाण भट्ट बिहार के किस जिले के निवासी थे, तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, भोजपुर। सैंतीस नंबर का रहा बिस्मिल्लाह खान की जन्मभूमि है, तो इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, डुमराव। अड़तीस नंबर का रहा गुरु गोविंद सिंह किस रूप में विशेष प्रसिद्ध हैं, तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा, सिखों के गुरु के रूप में। अगला प्रश्न देख लीजिए, उनचालीस नंबर का रहा गुरु गोविंद सिंह का जन्म कहाँ हुआ था, तो इसका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा, पटना। चालीस नंबर का रहा भक्त रैदास ने किसे अपना स्वामी माना है, तो इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, अपने आराध्य भगवान को। इकतालीस नंबर का रहा भक्त रैदास का जन्म कहाँ हुआ था, तो इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, वाराणसी। बयालीस नंबर का रहा कि ग्राम गीत क्या है, तो इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा दोस्तों, हृदय की वाणी। तैंतालीस नंबर का डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का जन्म किस प्रदेश के सारण जिला आ, के जीरादेई ग्राम में किस वर्ष हुआ था, तो इसका करेक्ट आंसर आपका ए हो जाएगा, सन तीन दिसंबर अठारह सौ चौरासी ईस्वी। चौवालीस नंबर प्रश्न करा है कि कुछ लोगों के कथानुसार गरीब घर की लड़की कैसी होती है, तो इसका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा, मुंह फट और चंचल। पैंतालीस नंबर करा मुंशी जी ने क्या बेचकर दरोगा जी का श्रद्धा किया, तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, श्राद्ध किया, तो इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, कीमती तुर, तुर्की घोड़ा। उसके बाद छियालीस नंबर का निम्नलिखित में कौन सा शब्द महादेव का समान समार्थी नहीं है, तो इसका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा, नीलकंठ। उसके बाद सैंतालीस नंबर का व्यर्थ का कौन सा संधि विच्छेद सही है, तो उसका डी हो जाएगा, बीजोड़ अर्थ। उसके बाद अड़तालीस का आजकल भारतीय पहनावे बदल गए हैं, इस वाक्य में आने पहनावे कौन सी संज्ञा है, तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, भाववाचक संज्ञा। उनचास करा मैं आप चला जाऊंगा, मैं आप चला जाऊंगा, इस वाक्य में आप कौन सी सर्वनाम है, तो इसका बी करेक्ट आंसर हो जाएगा, नीच निजवाचक। अगला प्रश्न पचास नंबर करा प्रतिवेशन शब्द किसकी विशेषता बताता है, तो इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, विशेषण की। इक्यावन नंबर करा तन्या को गंदगी से बहुत घृणा है, इस वाक्य में से किस कारक की विभक्ति है, तो इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा, करण। बावन नंबर करा भूतकाल कितने प्रकार के होते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, छः।
तिरपन नंबर करा व्यायाम का संधि विच्छेद क्या है? तो इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा ब्याजोर आयाम। चौवन नंबर करा आजन्म में कौन सा समास है? तो इसका करेक्ट आंसर ए हो जाएगा अव्ययभाव। पचपन नंबर का है कि निस्तेज में कौन सा उपसर्ग है? तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा निस। अगला प्रश्न देख लीजिए, छप्पन नंबर का बुढ़ापा में कौन सा प्रत्यय है? तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा अपा। संतावन नंबर का निम्नलिखित शब्दों में कौन सा शब्द शुद्ध है? तो इसका करेक्ट आंसर ये हो जाएगा चार मौत मौत चार मौत मौत मोतर्क्स, ठीक, चार मोतर्क्स। अंठावन नंबर का निम्नलिखित वाक्यों में कौन सा वाक्य शुद्ध है? तो इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा फूलों की एक माला ला दीजिए। उनसठ का है अम्ल और पत्थर, अक्ल और पत्थर पड़ना मुहावरे का अर्थ, सही अर्थ क्या है? तो डी हो जाएगा बुद्धि भ्रष्ट होना। साठ नंबर का है निंदा का विलोम, निंदा का विलोम हो जाएगा संवेदना। दोस्तों सब्जेक्टिव क्वेश्चन चाहिए तो कमेंट कीजिएगा, ठीक ना। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए।